हेलो एवरीवन, आज है 18 जनवरी और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Vakrangee के बारे में। आज तकरीबन तीन परसेंट की तेज़ी ज़रूर दिखाई, लेकिन मॉर्निंग में जब बाजार गिरावट दिखा रहा था तो इसने भी तकरीबन तकरीबन ढाई तीन परसेंट का डिक्लाइन मॉर्निंग में दिखाया था, लेकिन बाद में देखा जाए तो वो डिक्लाइन तो छोड़ो, तेज़ी में तब्दील हुआ। यहाँ पर बात करेंगे उसके बारे में, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो तकरीबन साढ़े नौ रुपये का शेयर है, सॉरी साढ़े इक्कीस रुपये का ये शेयर है Vakrangee का, और पिछले एक महीने में देखें तो पाँच परसेंट के आसपास का ग्रोथ भी है। देखिए उन्नीस रुपये के आसपास कुछ टाइम बिताया, एक बड़ी तेज़ी दिखाई, इक्कीस साढ़े इक्कीस पे गया, और अभी अगर आप देखो तो ये उसी रेंज के आसपास है, लेकिन बीच में गिरावट दिखाई ज़रूर थी। इसने दो दिन लगातार, तीन दिन लगातार गिरा था ये, अब जाके तेज़ी दिखाई है। एक दिन की तेज़ी पर भरोसा कितना करना सही होगा ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। पिछले एक साल का अगर आप ग्राफ देखोगे तो बीस परसेंट का डिक्लाइन भी है। इस बीच गिरावट ऐसी भी थी कि पंद्रह रुपये पर शेयर गया था, अटेम्प्ट भी करा, वापस गिरकर पंद्रह पर आ गया, अटेम्प्ट करा, डेफिनेटली बहुत बड़ी तेज़ी थी, साढ़े इक्कीस पे गया था ये, फिर वापस गिरकर सत्रह अठारह पर आ गया, फिर धीरे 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 कोशिश ज़रूर कर रहा है, लेकिन again company definitely a debt free company है ज़रूर, लेकिन भरोसे के लायक है कि नहीं ये सबसे बड़ा सवाल है। Vakrangee का अगर आप ग्राफ देखोगे, मैं अगर आप पाँच साल का भी, तो पचास परसेंट का डिक्लाइन है। इस बीच कई बार इसने बड़े बड़े अटेम्प्ट करे हैं तेज़ी दिखाने के, लेकिन हर बार एक बड़ा डिक्लाइन ही लास्ट में नज़र आया है यहाँ पर। और अगर आप मैक्सिमम ग्राफ देखोगे तो एक टाइम ऐसा भी था जब ये पाँच सौ रुपये से भी ऊपर ट्रेड कर रहा था। कई सारे कॉरपोरेट गवर्नेंस के इनके ऊपर आरो, आरोप लगे और उसके बाद एक हैवी फॉल आया। और देखो जब पाँच सौ के करीब जा रहा था ना, तब इनके रेवेन्यू प्रॉफिट बहुत दमदार थे, लेकिन बाद में जब शेयर एकदम से गिरा तो एक्चुअली में इनके रेवेन्यू प्रॉफिट में भी बहुत बड़ा डिक्लाइन देखने को मिला, बहुत बड़ा डिक्लाइन देखने को मिला। अगर बात करें वॉल्यूम्स की तो देखो यहाँ पर खेल तो वॉल्यूम का चल रहा है। दो करोड़ पचासी लाख के आसपास के शेयर यहाँ पर ट्रेड होते नजर आ रहे हैं। और देखो वॉल्यूम का बहुत बड़ा खेल चल रहा है, कई सारे छोटे-छोटे शेयरों में, कई सारे पेनी स्टॉक्स में ऑपरेटर बहुत ज़्यादा एक्टिव है। चाहे आप रिलायंस पावर की बात करो, जेबी पावर की बात करो, ब्राइटकॉम में भी कुछ टाइम पहले बहुत ज़्यादा एक्टिव थे, Vakrangee में अभी भैया बहुत ज़्यादा एक्टिव हो रहे हैं ऑपरेटर्स। और यही वजह है कि आपको वॉल्यूम्स में एकदम से बड़े नंबर्स देखने को मिल रहे हैं। यही कुछ जो ऑपरेटर है वो यही करते हैं कि भाई साहब मॉर्निंग में आते हैं और बड़े बड़ी क्वांटिटी में ऑर्डर प्लेस करते हैं बाइंग के, और पर शेयर अगर उनको पाँच पैसा, छः पैसा, सात पैसों का भी अगर प्रॉफिट हो जाता है तो प्रॉफिट लेके वो निकल जाते हैं, फिर वापस एंट्री करते हैं। तो ये चीज़ हो रही है अभी, वॉल्यूम्स को बढ़ाया जा रहा है और जैसे जैसे वॉल्यूम बढ़ते हैं डेफिनेटली एक यहाँ पर कह सकते हैं कि काफ़ी बड़े पैमाने पर यहाँ पर अप्स एंड डाउन्स लगते हैं बाज़ारों में और शेयर्स में कह लो आप। यहाँ पर Vakrangee अगर हम बात करने जाए तो देखो कंपनी में according to money control user हर कोई कह रहा है बेचो और भाग जाओ यहाँ से। देखो इक्कीस रुपये का शेयर देखने में आपको सस्ता लगेगा, लेकिन अगर आप इसके वैल्यूएशन की तरफ जाओगे तो पता चलेगा कि इसका जो वैल्यूएशन है वो अदानी से भी महंगे वैल्यूएशन के ऊपर ये बैठा हुआ है। अगर आप कंपनी के नंबर्स भी देखोगे तो आपको वो उतने ज़्यादा एक्साइट नहीं करेंगे। अगर हम शेयर, अगर हम इनके रिजल्ट्स की बात करें, क्योंकि दिसंबर के नंबर आने वाले हैं तो अभी तो कोई डेट हालांकि सामने नहीं आई है कि नतीजे कब आएंगे। और जहाँ तक बात करें डिविडेंड की, तो यार पे तो कर रहा है हर साल, लेकिन पिछले साल इन्होंने पाँच पैसा पर शेयर का डिविडेंड पे किया था, उससे पहले भी पाँच पैसा पर शेयर का ही डिविडेंड था। नंबर्स के बारे में बात करें उससे पहले इनके वैल्यूएशन के ऊपर चले तो यार देखो हम अदानी तो भैया ऐसे ही बदनाम है, एक हज़ार दो सौ बहत्तर के पी पर तो Vakrangee बैठा हुआ है, सेक्टर भी बत्तीस का है, तो बहुत ही महंगे वैल्यूएशन के ऊपर। देखो देखने में लग सकता है आप, आपको इक्कीस रुपये सस्ता, लेकिन अगर आप वैल्यूएशन देखोगे तो महंगा है ये। इनको बहुत सारा पैसा कमाना पड़ेगा प्रॉफिट में, तब जाके ये इसका जो पी रेशो वो एडजस्ट हो पाएगा। जहाँ तक अगर हम बात करने जाए इनके रिजल्ट्स की तो वो उतने ज़्यादा नहीं है, इवन मार्जिन भी बहुत ख़राब मैं कहूँगा इनके। इनके जो रेवेन्यू है वो पचास से पचपन करोड़ के आसपास के हैं। इनके जो प्रॉफिट है वो करोड़ में भी नहीं है, वो लाख में है। पचास लाख हो गया, चालीस लाख हो गया, एक क्वार्टर में तो बारह लाख का प्रॉफिट हुआ था, तो ये बहुत कम है। क्योंकि एक टाइम ऐसा भी था जब इनके प्रॉफिट तेईस करोड़ छब्बीस करोड़ के आसपास हुआ करते थे, इनके रेवेन्यू दो सौ करोड़ के आसपास हुआ करते थे। तो अभी अगर आप देखोगे तो भैया झटके तो लगे हैं, बड़े बड़े झटके लगे हैं यहाँ पर, सीधी सी बात है। शेयर होल्डिंग को लेकर देखा जाए तो प्रमोटर की जो होल्डिंग है वो forty two point sixty percent की होल्डिंग है, और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो प्रमोटर पहले भी उतने थे, अभी भी उतने हैं। डोमेस्टिक की होल्डिंग पहले भी उतनी थी सिक्स पॉइंट ट्वेंटी नाइन, अभी भी उतनी ही है। म्यूचुअल फंड पहले भी नहीं थे, अभी भी नहीं है, लेकिन एफ आई एल्स लगातार बेच रहे हैं। आप देखो सेवन पॉइंट सिक्सटी सेवन से बेच बेच कर बेच बेच कर थ्री पॉइंट थर्टी वन पर आ चुके हैं, लेकिन खरीद कौन रहा है? तो खरीद रहे हैं रिटेल इन्वेस्टर्स। 23.12% की जो होल्डिंग थी वो बढ़कर 28.88% पर आई है, जिसका मतलब सीधा ये है कि जो एफ आई एल्स ने बेचा वो रिटेल इन्वेस्टर ने हाथ भर के खरीद लिया है। यहाँ पर अदर पार्टीज के पास 18.90% के आसपास की होल्डिंग ज़रूर है यहाँ पर। और देखा जाए तो ये लेटेस्ट शेयर होल्डिंग पैटर्न है दिसंबर क्वार्टर का, और कहीं ना कहीं ये कह सकते हैं कि एफ आई एल्स तो यहाँ पर बेच तो रहे, लेकिन रिटेल इन्वेस्टर्स और अदर पार्टीज़ में अगेन मैं कह दूँ कई सारे ऑपरेटर इस अदर पार्टीज़ में ही छुपे होते हैं। तो देखिए ओवरऑल Vakrangee को लेकर अगर मैं बात करूँ तो मुझे कंपनी फंडामेंटली उतनी स्ट्रॉन्ग नहीं लग रही है। इनके रेवेन्यू में, इनके प्रॉफिट में जब तक तेज़ी नहीं आती है तब तक के लिए तो मैं इतना ही कहूँगा यार अवॉइड करिए। वैल्यूएशन पे अगर आप देख रहे हो तो पता चल रहा है कि काफ़ी हाई वैल्यूएशन के ऊपर ये ट्रेड कर रहा है। देखने में इक्कीस रुपये सस्ता लगेगा, लेकिन एक्चुअली में वैल्यूएशन के हिसाब से ये सस्ता नहीं है, ये महंगा है। और जहाँ तक कंपनी के बिजनेस वगैरह की बात है तो इनके Vakrangee केंद्र आपको मिल जाएंगे कई सारे छोटे शहरों में, गांव में आपको इनके Vakrangee केंद्र ज़्यादातर देखने को मिलेंगे, क्योंकि शहरों में उतने ज़्यादा चलेंगे नहीं, ठीक है। और दूसरी बड़ी बात यहाँ के Vakrangee केंद्र पे कई कई अलग अलग तरह की सर्विसेज भी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। और जैसे जैसे लोग स्मार्टफोन के साथ और ज़्यादा फेमिलियर होते जाएंगे, लोग खुद ही उनकी जो सर्विसेज है, मतलब खुद ही जो जो सर्विसेज है अलग अलग तरीके की, वो खुद ही यूज़ करेंगे, इनको Vakrangee केंद्र की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन हाँ, टेक्नोलॉजिकल शिफ्ट भी ऐसा आएगा कि नई नई चीज़ें आती जाएगी तो नई नई चीज़ें ये अपने Vakrangee केंद्र पर लाते जाएंगे, तो ज़रूरत तो रहेगी। ऐसा ऐसा भी नहीं है कि इनको ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, मतलब लोगों को इनकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, डेफिनेटली पड़ेगी, एक असिस्टेंस की ज़रूरत डेफिनेटली रहेगी रहेगी जैसे जैसे हम टेक्नोलॉजी में आगे बढ़ते जाएंगे। तो यहाँ पर मैं इतना ही कहूँगा Vakrangee को लेकर कि यार कंपनी जो है, मैं उतना ज़्यादा इसको लेकर आ, कहते हैं ना कि पॉजिटिव नहीं हूँ जब तक इनके नंबर्स में इंप्रूवमेंट नहीं आता, जब तक इनके रेवेन्यू प्रॉफिट्स में इंप्रूवमेंट नहीं आते हैं, तब तक मैं इसको अवॉइड करने की ही बात करूंगा। बाकी मर्जी आपकी है। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करें, चैनल अगर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Vakrangee के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। इसके अलावा छोटे स्केल की कौन सी कंपनी आपके पोर्टफोलियो में, या फिर अगर आप चाहते हैं कि मैं किसी और कंपनी के ऊपर भी एक डिटेल वीडियो बनाऊं तो कमेंट में उसका भी नाम लिखिएगा। जितनी ज़्यादा कमेंट आएगी उतना ही जल्दी वीडियो आएगा। Thank you.